पिदा पुट्र और पवित्रात्मा के नाम पर आमेन। और प्रभुईसा मसीह को दफनाया। संद पेत्रोस अपने पहला पत्र अधियाए तीन वाक्य 18 से 22 तक एवाधियाए चार वाक्य 6 यहां सब प्रभुईसा मसीह के लिम्बूस में उतरने के विशे में, मर्दगों के उस देश में उतरने का विशे में लिखा है। और उसी प्रगार एफेसियों का पत्र दियाए चार वाक्य 9 आदिमी हम लोग इस विशे को पढ़ सकते हैं। हाज पुन्य शनिवार के दिन मेरे मन में आ रहा है प्रभुईसा मसीह क्रूस पर जो बोलेगे आकरी साथ वच्चनों पर हम साधार नदा पुन्य शुकरवार के दिन मनंचिंदन करते हैं। तो कल हम लोगों ने प्रभुईसा मसी के दुख भोग पर मनंचिंदन करते हुए उस क्रूस रास्ता करने के कारण उस पर हमने मनंचिंदन नहीं किया। आज मेरे मन में आया है जो पहला जो वच्चन प्रभुईसा मसी ने करूस पर से कहा। लोकस के सुसमाचार आद्याय 23 वाकिय 24 के अनुसार प्रभुईसा मसी करूस पर सबसे पहले यही कहा। पिदा इन्हे ट्शमा कर क्योंकि ये नहीं जानते हैं कि क्या कर रहे हैं। पिदा इन्हें च्छमा कर क्योंकि ये नहीं जानते हैं कि क्या कर रहे हैं पापियों के साइड लेकर पापियों को अपने बीचे रिकर सामने खड़े होकर मद्यस्त करने वाला एक मस्ही का रूब हमें यहां प्राप्त हैं इसमस्ही उनके विरोध में बोलने वाले उनके उपर धोकने वाले थपड मारने वाले उनके किलाफ जोटी गवाही देने वाले उनको मारने वाले पीटने वाले क्रूस पर चड़ाने वाले सबों के लिए पिदा से विंदी करते हैं पिदा इने श्यमाग कर और उसका कारण भी प्रभु कहते हैं ये निर्दोश बेगुना है इने चोड़ दो उनके पाव अबराद को प्रभु अपनियों पर लेकर के कहते हैं इने चोड़ दो क्योंकि ये नहीं जानते हैं ये क्या कर रहे हैं दूसरी एक भाषा संदपवलूस ने लिखा है संदपवलूस रोमियों का पत्र दियाए साथ वाक्य पंद्रह येवं सत्रह यहां पर संदपवलूस कहते हैं मैं जो करना चाहता हूं वह नहीं कर पाता लेकिन जो नहीं करना चाहता वहीं करता हूं यदि मैं वही करता हूँ जो नहीं करना चाहता तो मैं नहीं करता बलकि मुझ में जो निवास करने वाला जो पाब है हर्धात मेरे अंदर ऐसा कुछ पाब है जो मुझे बार बार पाब कर रहा है पाब में गिराता है मैं नहीं चाहते हुए भी अनेकों बार ऐसा कर्म कर रहा से लिए संद पवल्यूस कहते हैं मैं जो गलत कर रहा हूं उसका कारण है मेरे अंदर निवास करने वाला पाब और पवल्यूस एफेशियों को लिखते हुए कहते हैं फेशियों का पत्र दिया एच्छेवा के बारह में हमारी लडाई निरे मनिश्यों से नहीं है बलकि हमारा लडाई उन दुष्ट आत्माओं से जो दुष्ट आत्मा हमें बहकाता है हमें पाब में गिराता है लेकिन हम लोग लड़ते हैं मनिशों से अपने साथ रहने वाले अपने परिवार वाले अपने पडोसी अपने मित्र जो जो लोग है हमारे साथ है जो निरे मनिश है उन से हम लोग लड़ते हैं तो प्रभूी समसियाम पर यही कहते हैं इन से नहीं बलकि इनमें जो कम्या है जो पाप है जो निवास करता है उस कारण इसलिए ये नुर्दोश है इसा मसी पापियों का साथ साइड उनको बचाव करते हुए अपने पितास से प्रार्षना करते हुए और संदु पविलूस फिलिपियों को लिखते हुए फिलिपियों का पत्र दिया आए दो वाक्य पांच में लिखते हैं फिलिपियन्स टू फाइव आप लोग प्रभू इसा मसी के मनोभाव को अपनाओ हमें प्रभू इसा मसी का इस मनोभाव का धारन करना है क्योंकि मसी ने हमें सिखाया शत्रूं से प्रेम करो मतीकसु समचार उसके अधियाए पांच में हम लोग पढ़ सकते हैं प्रवीशा मसी हम लोग से आगरह करते हैं कि हमें अपने शत्रूं से प्रेम करना है यदि कोई हम लोगों के विरुद्ध है, हम लोगों को दुख़ पहुंचाता है, कष्टु पहुंचाता है ऐसे लोगों के लिए हमें प्रार्ठना करना है वाक्य चवालीस को पढ़ता हूँ, परदु मैं तुमसे कहता हूँ, अपने शत्रूं से प्रेम करो और जो तुम पर अत्यचार करते हैं उनके लिए प्रार्चना करो प्रभी इसा मसी ने केवल सिखाया नहीं उनके उपर अत्यचार करने वाले पापी लोगों के लिए प्रभी इसा मसी ने प्रार्चना किया उन्हें ट्षमा किया इसलिए इसा मसी कुरूस पर से कहते हैं पिता इन्हें च्छमा कर दो क्योंकि ये नहीं जानते हैं ये क्या कर रहे हैं क्योंकि उनके अंदर जो निवास करने वाला जो पाब जो सेतान ये करा रहा है तो केवल मसी ने इस सिखाया नहीं बलकि करकर दिखाया जीकर कर दिखाया अपने जीवन में बोलने वाला हर एक बातों को उतार करके जी करके दिखाने वाला प्रभु है हमारा प्रभु येश्यों तो इसा मसी ने कहा तुम अपने शत्रुवों को प्यार करो शत्रुवों को प्यार करने के लिए सिखाने वाला मसी इस प्रकार शत्रुवों को प्यार करते हुए चमा करते हुए हमें दिखाया यदी हम लोग हीब्रूस इब्राणियों का पत्र हद्याए 12 वाक्य पंद्रह को पड़ेंगे हीब्रूस चाप्टर 12 वर्स 15 वहांबर लिखा है आप सावधान रहे कोई इश्वर की कृपा से वंचित ना हो ऐसा कोई कड़वा और हानिकर पोदा पनप ना पाए जो समस्त समुदाय को दूशित करता है यहांबर वजन में लिखा है आपको सावधान बरतना है किसीज के लिए इश्वर की कृपा से आप बंचित ना हो आप में इश्वर की कृपा सदा बरसता रहें आपके परिवार में इश्वर ये कृपा बरसता रहें इसके लिए आपको सावधान रहना है और आगे क्या लिगा है आप में ऐसा कोई कडवाहट नहीं होना है ऐसा कोई पोदा नहीं होना है जो ईश्वर की और से नहीं हो ऐसा कोई कडवाहट पोदा आपके हुरे में मन में ना पनपना जो आपको दूशित करेगा आपका समुदाय को आपका परिवार को सब दूशित कर देगा इसलिए इबरानियों के पत्र में हमें सावधान करता है कि हमें इस प्रकार का कडवाहट से हमेशा दूर रहना है अनेकों लोगों का जिंदकी इसलिए बरबाद होता है वो कडवाहट से बराए नफरत से बराए दूसरों को सहन नहीं कर सकता शमा नहीं कर सकता दूसरों को जब तक हम शमा नहीं करेगा हमारे अंदर एक कडवाहट बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा यदि हम लोग मतिकस्व समचार अधियाए 15 वाकिय 13 को पड़ें वहां पर ईशा मसी ने कहा जो पवदा मेरे सुर्गी पिदाने नहीं रूपा है वह उखाडा जाएगा मैत्यू चप्टर 15 वर्स 13 जो सुर्गी पिदा के और से नहीं है उसको उखाड़ना है जो नफरत का पोदा हमारे अंदर पनप रहा है वो इशुर की और से नहीं है इशुर शत्रूओं को भी प्यार करने के लिए हमें सिखाता है मसी इस प्रकार शत्रूओं को गिले लगाते प्यार करते हमें ये सबक सिखाया हमारे अंदर ऐसा कोई कडवाहट ना हो क्योंकि ये कडवाहट हमारे जिन्दगी को बरबात करता है हमें सुर्गराज्य से दूर करता है हमारे शरीर में नाना प्रकार के बीमारियों का कारण हमारे करदे में मन में कडवाहट रखना है इस कडवाहट के कारण हम ये शुर्य कृपा से वंचित होता है कई लोग छमा नहीं कर सकता कई लोग सहन नहीं कर सकता चोटी चोटी बातों पर गुसा करना चीकना चिलाना ये सुभाव क्योंकि वो सहन नहीं कर रहा है अपने आंखों को अपना मुझ को अपने कान को बंद करकर कर बैट नहीं सकता हर बात पर चीकना चिलाना लड़ना दूसरों की बुराई करना निंदा करना ये सुभाव हमें हानिकार पोदा जैसे हमारे जीवन में हानी पहुचाता है ये शुर्य कृपा से हमें वन्जित करता है ये हमें दूसरों को च्षमा करना है हमें इसा मसी से सीखना है ये च्छमा करने का कृपा प्रबु हमें परदान करता है जब उस दाक्लदास से हम जुड़े रहेगा हमारे अंदर पवित्रात्मारू भी वो शक्ति आ जाता है जो हम दूसरों को सहन कर सकता है च्छमा कर सकता है दूसरी बात है आज में विशेश रूप से यदि दूसरों को च्छमा करोगे दूसरों के साथ अच्छमेल मिलाप में रहोगे दूसरों की बुराई को निंदा जो करते हैं आपको धुक कश्ट पहुंचाता है यदि आप उसको सहन करेंगे उन्हें च्छमा करेंगे उन्हें प्यार करेंगे तो आपकी जीवन में मिलने वाले नो कृपाएं आशिशों के विशे में बताने जा रहा हूँ छमा करने से मिलने वाला आशिशे यदि उसको हम समझ ले तो अपमें छमा करना आसान हो जाएगा इसलिए हमें सबसे पहले उसका क्या-क्या फाइदा है इसके विशे में मननचिंदन करना ज़रूरी है रोमियों का पत्र दिया बारह वाक्य नो से आगे हम भ्रादर प्रेम के विशे में मननचिंदन करते हैं और आखरी वाक्य रोमन्स शाप्टर टॉल टॉन्टी वन में संद पवलूस लिखते हैं आप बुर्याई से हरना नहीं बुर्याई पर विजे प्राप्त करने का एक तरीके वहाम बता कर रक दिया जो आपके शत्रु है आपके विरोधि है आपको दुख कष्ट पहुंचाना वाला है उसके साथ आप भलाई का कारी करना सुरू करो आप जा करके उनका भलाई करो इसलिए प्रभु ने कहा उनके लिए प्रार्चना करो जो शत्रू है जिन्नोंने आपको दुख दिया उनके अच्छाई के लिए प्रार्चना करना उन्हें एक कृपा मिलने के लिए ये शुरीय आशिश मिलने के लिए हमें प्रार्चना करना है इस प्रकार भलाही के दुआरा बुराई पर विजे प्राप्त करने के लिए लिखा है तब हमें ये शुरीय कृपा ये आशिशें बर्चना सुरू करेगा सबसे पहले मतिकसु समझार अधियाए पांच अधियाए च्छे मैत्यू चाप्टर सिक्स वर्स फॉर्टीन और फिफ्टीन में लिखा है इसमसी ने हे पिता हमारी प्रार्थना सिखाने के अंद में कहते हैं यदी तुम दूसरों के अपराद च्छमा करोगे तुम्हारा सु पिता भी च्छमा नहीं करेगा और सिराक प्रवक्तागरंद अधियाए अठाइस वाकि एक से चार्थ का गरम पढ़ेंगे वहांबर भी यही लिखा हुए तोटा सब पढ़ना अच्छा है प्रवक्तागरंद अधियाए अठाइस वाकि एक में लिखा है इश्वर बैदला लेने वालों को देंड देगा और उसके पापों का पूरा पूरा लेखा रखेगा इश्वर केवल उनीक का पापों का लेखा रखता है जो दूसरों की गुनाहों का इसाब किताब रखते है जो बुराई का लेखा जो का रखता है उनीक का इश्वर भी पापों का लेखा इसलिए हमें च्छमा करना जुरूरी आगला वाक्य वाक्य दो में लिखा है अपने पडोसी का अपराद च्छमा कर दो और प्रार्तना करने पर तुम्हारा पाप वे च्छमा किया जाएगा और वाक्य चार सबसे उत्तम यदि वह अपने भाई पर दया नहीं करता तो वह आप दूसरों को च्छमा नहीं करता तो ये शुर से कैसा च्छमा मांगेगा इसलिए सबसे पहले हमें एक दूसरे से च्छमा देना ज़रूरी है उन्हें च्छमा कर दो इसके बाद हमारे पाप अबराद के लिए प्रभू से च्छमा मांगे मैंने पाप सिगार संसकार के विशे में जब क्लास लिया था कुछ दिन पहले ही तब मैंने जो फाइव स्टेप्स बताया था उसमें तीसरी स्टेप में मैंने ये भी बता करके दिया था हमें एक दूसरे के साथ मेल मिलाप में रहने का दृड़ने चे करना है एक दूसरे से च्छेमा मांगने का च्छेमा देने का दृड़ने चे करना है इसके बाद पुरुखित के पास हमें जाकर के पापों को स्विकार करना है। तो छमा देना, छमा मांगना हमारी जीवन में कृपा अनुगर लाएगा। हमें छमा मिलने के लिए हमें दूसरों को छमा देना ज़रूरी है। मतिके सुसमा चार अठारा अठार में पेतरूस एक का एक सवाल था पेतरूस ने पूछा कितनी बार मैं चमा करूं सात बार प्रवी ने कहा मैं ने कहता सात बार बलकि सतर गुना सात बार अर्थाद आंगिनेत बार तुम चमा करते जाओ चमा करते जाओ तब हमें भी चमा मिल तो सबसे पहला फाइदा ये है हमें ठ्षमा मिलने के लिए हम जब ठ्षमा देता है हमें भी बिलता है दूसरी बात मार्कुस के सुसमचार उसके अधियाई ग्यारहवा के पचीस में का लिका है जब तुम प्रार्थना के लिए कड़े हैं अर्थाद तुम ये शुर से जब पहले अंतकरन की जान्च करका देखो मेरा किसी के साथ मन मुटाव तो नहीं है यदि किसी के साथ वाईर सत्रुदा रेकर के आप प्रार्थना करते हैं आपकी प्रार्थना की सुनवाई नहीं होगी इसलिए संद मार्कुस ने लिका है जब प्रार्थना के लिए खड़े ह सबसे पहले जितने लोगों से च्छमा करना है च्छमा करो इसके बाद प्रार्थना करो ताब प्रार्थना की सुनवाई होगी और मत्रिस समचार रदिया ये पांच वाक्य तेईस वहाम पर लिका है जब तुम वेदी पर बेली चड़ाने के लिए जाते हैं और वेदी के सामने तुम्हें याद आ रहा है कि किसी को तुमसे कोई सिकायत है तो हम पर प्रवीसा मसी ने कहा सबसे पहले तुम उन्च से जाकर के मेल मिलाब करो और भेंड तब अरपित करना जब तुम मेल मिलाब की अवस्ता में हो मेल मिलाब की अवस्ता में नहीं शत्रदाक में हैं दुश्मिनी में हैं किसी के साथ बाच्चित नहीं आईसी अवस्ता में यदि तुम भेंड चड़ा रहे हो बेली अर्पित कर रहा हो वो बेली इश्वर स्विकार्य नहीं करेगा अर्थाद मेरा बेली मेरी प्रार्चना प्रभु स्विकार्य करना है तो मुझे दूसरों के साथ मेल मिले आपका जीवन जीना ज़रूरी है चवता चमा करेगा तो हमें चंगाई भी मिल सकता है याकुब का पत्र दिया है पांच वाकिया सोलह के अंदर लिखा है अब एक दूसरे के सामने अपने अपने पापों को स्विकार करो जब हम पापों को स्विकार करता है एक दूसरे के सामने महा मैंने एक गलती किया मुझे माफ करो किसी को अपने दुख पहुँचा या उनसे आप माफी मांगेंगे और उनके अपरातों को आप चमा दोगे तब यदि तुम प्रार्थना करेगा तुमारा चंगाई होगा नाना प्रकार के बीमार विक्ति इस प्रकार चमा करते हुए चंगाई प्राप्ता हुआ साक्षी मुझे मालु में अनेकों बीमारी का कारण चमा नहीं करना दूसरों के प्रदी मन में बुरायान रखना दूसरों के प्रदी इर्शया रखना जलन रखना ये हमारे शारीरी के मानसे के बीमारी का एक मुख्य कारण है एदि हम अच्छे मेल मिलाप में सबों के साथ प्यार से जीवन जीएंगे नाना प्रकार के बीमारियां दूर हो जाएंगे एक चोटा सा गवाही है एक दिन किसी घर गया वहाम पर मैंने देखा उग घर को दो भागों में विभाजित करकर रखा हैं एक घर है साससुर एक सैड में और बहु बैटा दूसरे सैड में बीच में एक अलमारा रखर के उद्वार को बंद किया हुआ है जब उस घर में गया बैटक रूम जो है वह बहु बैटे के सैड में है वहाम पर में बिठाया और वो सासमा घर के बाहर खड़ी हो करके बातें कर रहें ब बहु बोलने लगी, चिल्लाने लगी, नो वर्ष हुआ, इनका विवाहु होकर, लेकिन कोई संदान नहीं है, और हमारे सामने उची करके बोलता थी, सांस मा के कारण है, इनका शाब है, आईसा वैसे बोलने लगी, और उस बेटी को मैंने काफी समझाया, बेटी, तुम अपने सांससुर को छमा करो, प्यार करो, उनकी सेवा करो, देखना इस प्रकार आप अन्यकों पापों का प्राइचित कर रहा है, साती साथ इसके दुआरा आपको अन्यकों आशिश मिलेगा, संदान मिलेगा, तो काफी समय उन्हें समझाया, समझा करके हम लोग चलेगी, प्रार्थना करके मेंगी, लेकिन कुछ दिनों के बाद पता चला, वो जो दरवाजा बंद था, वो खुला, प्यार में रहने लगे यह साब, और करीब एक डेड़ साल के बाद पता चला, उन्हें एक संदान जब मैं दूसरी बार उनसे जो मुलाकात किया, तब वो दूसरी बच्चे का मा भी है, गर्प में उनका एक और बच्चा है, गर्प अवस्ता में था, तो उनका निसंतानता का एक मुख्य कारण, उनके घर का यह जो लड़ाई जगणा, सांस मा और ससुर उनका अनादर करन जगणा, रोज वहां लड़ाई आ होते हैं, इस प्रकार का जिन्दकी जब हटाया, प्यार में आया, तुरंदी ईश्र ने उन्हें आशिश के रूम में दो संधानों को दिया, पाप इस प्रकार का अनुग्रह से, आशिश से हमें वंजित करता है, नाफरत, कडवागत, य आशिश, इश्री आशिशों से हमें वंजित करता है, तो छमा करोगे, मेल मिलाप के अवस्ता में आओगे, हमें चंगाईया मिलेगा, क्यावले यही नहीं, क्यान सर जैसे, बड़े बड़े रोगी बीमारी से, हमें मुक्ति मिल सकता है, छमा करने से, मेल मिलाप करने से, अ कि चपन से आगे इदि हम लोग पढ़ेंगे वहां पर स्टेफानुस की विशे में लिखा है लोग स्टेफानुस को पत्तर मार करके मार डाल रहा था तब स्टेफानुस ने क्या किया गुठना टेका और उन पत्तर मार रहे हैं उनके लिए प्रभू से प्रार्चना किया उन् पिदा इन्हें चमा कर दो यह नहीं जान रहे क्या कर रहा है इन्हें चमा कर दो तब दो भेंगर चमतकार हुआ स्टेफानुस आंखें उपर की ओर उठा करके बोल रहे उस समय पर स्टेफानुस ने देखा सोर्ग को खुला हुआ अर्थाद जब हम दूसरों को हमारे अप्तेचारियों को हमारे स्ट्रों को प्यार करेंगे चमा करेंगे उनके लिए प्रार्षना करेंगे तब हमारे लिए सोर्ग कुलता है अर्थाद चमा सोर्ग खुलने वाला एक चावी है सोर्ग को खुलने का चावी है चमा करना स्टेवानुस ने जब उन शत्रवों को जो पत्तर मार रहा था उनको छमा करते हुए उनके लिए प्रार्थना किया सुर्ग को खुला हुआ देखा हम लोग यदी लुकस के सु समझार दिया ये पंद्र वाकी 11 से उडाव पुत्र का दृष्टांद पड़ते हैं वामर इसा मसी ने उडाव पुत्र वापस आ गया पिता उस पुत्र को छमा किया स्विकार किया लेकिन उनका बेडा पुत्र बेडा वाला बेटा अपने चोटे भाई को शमा नहीं किया बाइबल में हम लोग पढ़ते हैं वाकि 28 में लूक चाप्टर 15 वर्स 28 पंद्र 28 में हम लोग पढ़ते हैं वो बेडा वाला भाई घर के बाहर कड़ा रहा वो अंदर नहीं आया पिदा के घर में वो ही प्रवेश करेगा जो अपने भाई को छमा करता है सुर्ग राज्य का दर्वाजा खुलता तब है जब हम छमा करता है यदि हम चमा नहीं करता हमने दर्वाजा बंद करकर रखा है हमने बंद किया है चमा सुर्ग को खोलने वाला चावी है चमा नहीं करने वाला वो बड़ा भाई घर का बाहर इसलिए कड़े रहना पड़ा पिदा के भवन से इसलिए दूर रहा क्योंकि ओ च्छमा नहीं किया दर्वाजा को बंद करकर रहा हमें च्छमा करने वाला इसलिए बनना है और वहां पर अगला एक चमतकार ये है स्टेफानुस को इशुर का दर्शन भी मिली गिया पिदा के दहिने विराजमान पुत्र को देगा इसलिए पिदा के सामने खड़े हो करके हमारे लिए वाकालत कर रहा था हमारी प्रार्थनाओं को पिदा के और हमारे लिए मद्यस्त के रुम में खड़ा हुआ वाकालत करने वाला एक पुत्र को स्टेफानुस ने भाम पाया इसलिए दर्शन चमा के दुआरा मिलत है ये शुर का अनभव में रहना है हम शमा करते हुए मेल मिलाप की अवस्ता में प्यार की अवस्ता में इसलिए रहना बहुत ही जरूरी है अगला साथ तुमा लूकस के सु समझार दिया है साथ वाके 35 में लूक चाप्टर 7.35 में लिगा है जो शमा करता है और सबों के साथ भाईचारे में मेल मिलाप में रहता है वो इशुर का पुत्र बन जाते हैं लूकस के सु समझार अधिया अच्छे वाके 35 को पूरा पढ़ लेता हूं में बहुत ही सुन्दर वचन है परंदु अपने शक्त्रों से प्रेम करो उनकी भलाई करो और वापस पाने की आशा ना रख कर उधार दो तभी तुम्हारा पुरसकार महान होगा और तुम सर्वोच प्रभू के पुत्र बन जाओगे इसलिए हमें दूसरों को छबा करना सहन करना प्रेम करना बाहिचार्य का जीवन जेना के विल वही ईश्र पुत्र है इश्र का संदान बनने के लिए हमें छमा करना अनिवार है और मतिकस समचार अधियाए पांच वाके अड़तालिस में मैत्यू चप्टर फाइव फोटी एट में लिखा है तुम पूर्ण बेरो जैसे सुर्गे पिता परिपूर्ण है सुर्गे पिता जैसे पूर्ण बनने के लिए हमसे कहते हैं तुम शत्रों को प्रेम करो तुमारे साथ दुर्वय वहार करता है तुमारा अनादर करता है तुमें दुख कष्ट देता है उन्ने तुम पियार करो सहन करो चमा करो तब तुम एशर के समान पूर्ण बनोगी प्रक्रिन नौमा अयूप का ग्रंद अधिया 42 वाक्य 10 में लिखा है अयूप के तिन दोस्त लोग अयूप के पास आकर के उनको खोस रहे थे उनके विरुद में बोल रहे थे अयूप के जिन्दगी में जो कुछ गड़ना हुआ जो दुख, कष्ट, रोग, दर्द के जो गड़ना हुआ उन दोस्त लोग आकर के अयूप के किलाफ बोलने लगे तुमारे पाप के कारण तुम्हें सब सजा धंड मिल रहा है इस प्रकार उसके दुख में और कष्ट पहुंचा रहा था और आकरी में हम लोग अध्याए 42 में पढ़ते हैं जब इन तीन दोस्त लोग जब बेली अर्पित करें प्रार्चना करें प्रभू ने बोला मैं स्विगार ने करूंगा यदि तुमारा दोस्त आयूप तुमारे लिए बेली अर्पित करें प्रार्चना करेंगा आयूब का गिरंद दिया है 42 दस में लिखा है जब आयूब ने इस प्रकार अपने दुश्मन अपने किलाफ बोलने वाले अपने को कश्ट देने वाले उनके लिए बेली अर्पित करते होई प्रार्थना किया इस और ने आयूब की जिंदिगी में जो कुछ नष्ट हुआ व हमारे जीवन में भी जो अनुगरह ईसरी अनुगरह आस्ष जो कुछी जो नष्ट हुआ जिंदगी में उसको दुगने मात्रा में जिंदगी में चाहिए कल हम लोग इस्टर मनाने वाला है आज हमें उस इस्टर का कुशी और आशिश प्राप्त करने के लिए यही कारे करना है सबों के साथ मेल मिलाप रखने का सबों को च्छमा करते हुए उनसे जाकर के च्छमा मांते हुए मेल मिलाप का पवित्रदा का जिवन जिएंगे इस्वर का संदान मिनेंगे तो हम लोगोंने मनंचिंदन किया यदि हम च्छमा करेगा तो पहली बात हम लोगोंने मनंचिंदन किया हमें भी च्छमा मिलेगा दूसरा हम च्छमा करते हुए जो प्रार्थना करेगा तो प्रार्थना की सुनुआई होगी तीसरा जब हम एक दूसरे से मेल बिलाप की अवस्ता में बेली चड़ाएगा प्रभु हमारी बेली को स्विकार करेगा चवथा जब हम दूसरों के सामने अपने गुनाओं को स्विकार करते हुए दूसरों को छमा देते हुए प्रार्थना करेगा हमारे रोग बीमारियां दुख कष्ट सब दूर हो जाएगा जब हम इस प्रकार चमा करते हुए दुसरों को सहन करते हुए चमा करते हुए प्रार्थना करोगे हमारे लिए सोर्ग खुलेगा छटवा में हम लोग ने मननचंदन किया जब हम चमा करता है इश्वर का दर्शन और इश्वर हमारे लिए मद्यस्तु बन करके रहा रहता है और हमारे लिए प्रार्शना करता है प्रवियेश्यू और हमने देखा इश्वर ये दर्शन के लिए हमें चमा करना है अगला हम लोगों ने मनंचंदन किया पूर्ण बनने के लिए ईश्वर जैसे पिदा जैसे पूर्ण बनने के लिए हमें भी शत्रुवों को प्रेम करना है शमा करना सहन करना है उनके लिए प्रार्चना करना है जब इस प्रकार का कारी हम करता है अगले में हम लोगों ने मनंचंदन किया तब हमें ईश्वर का संदान बनेंगी और आखरी में नव में पोईंड में हम लोगों ने मनंचंदन किया हमें दुगनी आशिश इसके द्वारा प्राप्त हो सकता है तो ये है यदि हम चमा करोगे प्रभू ने हमारे बड़े-बड़े पाप अबराद नुर्देश सेवक का द्रिश्टांद मती कसु समझारा दिया है अठारे में पड़ते हैं लाकून रुपिया हम करजदार है और हमें केवल सब रुपिया चमा करना है तोड़ा सा में चमा करना है तब हमें लाकून रुपिया चमा मिलता है तो आकरी में प्रवीशा मसी कहते हैं मती कसु समझारा दिया है अठारा वाक्या पैंदीज यदि तुम संबूर नगर्दे से दूसरों को चमा करेगा तुमारा सुर्गी पिदा भी आयसा ही करेगा पिदा पुत्र और पवित्रात्मा के नाम पर आमें सबंगो जैयस्यू